हलो एब्रिवान चलिए मैं आज अपने किचन में एक इस्पेशल डिस लेके आ रही हूं जो इंस्टन बिना गैस के मिठाई बन सकती है कुई गर में एक बनाने का मन हो तो आप इंस्टन रेसीपी बना सकते हैं वह भी दो कलлек पूर किया Japanese कPN कल Sug कि इस अब कोई सभी कल्र है सभी तेक हैं वभी इंस्टन तो चलिए आप सब देखिए में रेस पी और फाल किईए हेलो फ्रेंड चलिए आज हम लोग बनाने जा रहे हैं जटपट रेसिपी यह मैं आप लोग के लिए ले के आई हूँ इंस्टन मीट है जो अब पांच मिनट में घर में ही बना सकते हैं तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं यह मैंने लिया है नारियल का चुरा यह मैं एक कटोरी ली हूँ और यह है पाउडर मिल्क पाउडर और आप चाहे तो मिल्क पाउडर नहीं रहेगा तो आप कम भी ले सकते हैं वैसे यह पूरा नहीं है यह हाफ कटोरी से थोड़ा सज लिया है और ये है essence ये वनि राइस्स यसे आपके पास चोक्टेट एसेंस है वह भी लिए सकते है और ये एक फोड कलर मैंने pink लिए है तो चलिए बनाने करें सबीर तर्ड करतें हैं आप चाहे तो पूशनी कोई ले तो वैसे ही अपने आप में ही मीठा रहता है और इसमें डाल देते हैं चलिए चीनी लिया है इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं यह फ्रेंड इंस्टन रेसिपी है जैसे आप लोग घर में अपना इंस्टन कोई भी मिठाई बनाना चाहते हैं तो आप बना सकते हैं जटपड इसके लिए हैं आपको गैस जलाने की ज़रूरत नहीं है और फट से भी बन जाएगी और यह है नारियर का दूरा इसको भी इस अवह मिक्स कर लिए हैं जाए हम दो कलर का बनानी वाले हैं एक वाइट और एक पिंग अगर आपको जो कलर पसंद है पूर तले आपके घर में जो भी अले वले इसको हां से ही मिक्स करेंगे इसमें हलका हलका हम दूर्ट डालते जायेंगे अब इसको अच्छे से बाइंड कर लेना है अब यह मैंने कटोरी से मेजर करके लिए था एक कटोरी था जैसे दूर वैसे उतना तो लगेगा नहीं अब देखे फ्रेंड यह अच्छे से हमारा मैल्ट हो गया है अच्छे से मिस कर दिये हैं अब इसको दो पार्ट में हम लोग डिवाइट करेंगे यह मैंने दो पार्ट में डिवाइट कर दिया है एक पार्ट इसमें एक पार्ट इसमें अब चलिए और जो सेकंड पार्ट लिए हैं इसमें मैं पिंक प्लर एट करती हैं कि चार से पांच भून और इसमें पेणिला एसेंस भी अब इसको अच्छे से हम लोग मिक्स कर देते हैं यह हम दो प्राट बना रहे हैं आप इसको खाएंगे तो पाते रह जाएंगे और देखिए कोई ऐसी मिठाई है जो बीना गैस की बनती है तो देखिए यह तो है एक उदारन है जो हम बना रहे हैं अब यह अब यह से मिक्स हो गई है अब इसको एक साइड में हम लोग रख देते हैं अब यह एक प्लेट लिए यह देखिए फ्रैंट यह हम हाथ में घी लगा लिए हैं घी लगाने से यह चिपकेगा नहीं अधे मैं अच्छे से रोल हो जाएगा इसको दो रोल करेंगे भी इसको इस्को इस्ट्वयर सेफ में देंगे इसको बना लिए है इसको भी हम इसको बना लिए है इसको भी हम इसको बना लेते हैं आप अपने घर में जरूर बना के देखिए इसको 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 बना दिये हैं कि दोनों की साइज बराबर है कि देखिए पहरें इसको इसको बना लिए हैं अब इसको इसको बना लेते हैं कि दोनों को इस सबको साइज एक जैसा होना चाहिए अब हम इसको एकसा सेट कर देते हैं है यह यह मैंने पेपर लेगे लिए है इसमें अग्वाद देती है इसके बाद जो सेप बनाए है उसको हम लोग इसमें रख देते हैं कि अब इसको ब्सक्राइड है एक साट कर देंगे फिर पिंक लर वाला को भी दे लिए हैं आदोनों को एक साट कर देते हैं कर देंगे नहीं रहना चाहिए इसमें तो यह मिठाई अलग-अलग हो जाएगा इसलिए दोनों को अच्छे से स्ट कर लेते हैं अब यह और अच्छे से सैट हो जाएगा जैसे हम लोग यह पॉलेफिन धुमाते जाएंगे आप यहाँ पर अलुमेन फाइल भी ले सकते हैं या फिर आपके पास जैसे अलुमेन फाइल नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है आप कोई सब ही पेपर ले सकते हैं पॉलेफिन ले सकते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है यह देखिए हमारा यह मिठाई अच्छे से से सैट हो गया है अब चलिए इसको हम लोग प्रेजर में करेंगे और सेकंड वाला भी हम लोग बना लेते हैं यह मैंने सेकंड लेटी कर लिया है देखिए अब इसको भी हम लोग रैप कर देते हैं देखिए फ्रेंड की मिठाई का रैपर हमारा रेडी हो गया है अब चलिए इसको हम लोग फ्रीजर में रख देते हैं इसको करीबन हम लोग आदर वंटे के लिए रखेंगे उसके बाद देखते हैं तो चलिए फ्रेंड ये हमने जो सेट किया था मिठाई इसको हम खोल के देखते हैं ये मैंने दस मेट के लिए फ्रीज में सेट कर दिया था ये सेट हो भी गया है अब ये सेकंड है सेकंड वाला ही है इसको भी निकालते हैं ये अच्छे से से सैट हो गया है बस प्रेंड इसका इतना ही है कि आप इसको सैट कीजिए अच्छे से उसके बद हमारी ये मिठाई बहुत अच्छे से रड़ी हो जाएगी अब ये हम लोग एक पेपर रड़ा देते हैं अब ये सामने वारे पेपर में तो जिस तरफ हमारे पिंक किलर की मिठाई है उस तरफ प्वाइट करेंगे ये अब बस इसको एक साथ हम लोग अच्छे से से सेट कर देंगे अब चाहे तो इसको चौकों ना करके इसको रोल भी कर सकते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है ये मैं इसको चौकों साइज में कर रही है आप एक बार बनाईए और एक बार खा के देखिए ये वाली मिठाई बहुती अच्छी बहुती टेश्टी और कम समय लगे का इसको बनाने के लिए मैं आपको ये वाला ट्रीक बताती हूँ जो इजली आप अपने घर में बना सकते हैं अब चलिए देखिए एक बार और सेट कर देते हैं बर इसको कर दो दो कि अच्छे से सट हो गया है क्योंकि हमारी विठाई है थोड़ी है तो इसको हम लोग देश्टी में ले लेते हैं सेट करते हैं क्या है कभी हमारे घर में अलुमिनियम फैल नहीं होता है तो हम उसको मतलब ये नहीं है कि ये मिठाई नहीं बना सकते हैं ऐसा नहीं है ये मिठाई बना सकते हैं इसलिए मैं इसको आपको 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 ये में बना के बता रहे हैं आपको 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 तो इसको फ्रीजर में सेट कर देते हैं उसके बाद देखते हैं चलिए इसको हम लो कट करते हैं कि आपको अच involा कर दो अब तो बाद वैं numerous है वाल अब को अ और वजो किस भीए ऊपनानघ ये मिठाई को और न आपको आपको अजकोल तुके बैन ये मैं हमारा मिठाई बट यकलाँ हो गया है कापी अच्छा बना है कि इसका टेक्स्चर कितना अच्छा बना हैं आप जरूर अपने घर में बनाईए अगर आप सभी को मेरी रेसिपी अच्छे लगी तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए बेल एकन प्रेस कीजिए ताकि मैं आपके पास लेटेश नया नया सब वीडियो ला सकूं तो चलिए आप सब मेरे वीडियो देख